खबर जमशेदपुर से, जहां कोल्हान प्रमंडल में प्रशासनिक पदाधिकारियों द्वारा अवैध तरीके से जमीन अधिग्रहण और हस्तांतरण के खिलाफ विभिन्न संगठनों ने 31 जुलाई को कोल्हान बंद का आह्वान किया है। वहीं आदिवासी छात्र एकता, झारखंड आंदोलनकारी मंच, मानकी मुंडा संघ, तितरबिल्ला ग्राम सभा समेत विभिन्न संगठनों की मांग है कि अनुसूचित क्षेत्रों में भूमि अधिग्रहण के पूर्व हातू मुंडा, मानकी माझी बाबा के द्वारा ग्राम सभा से पारित होने के बाद ही भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया प्रारंभ की जाए, क्योंकि आदिवासी प्रकृति के पुजारी हैं और वो प्रकृति की पूजा करते हैं।
ऐसा लग रहा है कुछ बोल रहा है टाइप।
सरायकेला खरसावां जिला के जो तितिरबिला गांव है, मामला उस गांव से पूरा रिलेटेड है। और उस गांव में जो जमीन, गांव वालों के जमीन, रैयती ज़मीन पर सड़क निर्माण कार्य कंप्लीट कर दिया गया है जिला प्रशासन की ओर से। लेकिन आपको बता दे रहे हैं, भूमि अधिग्रहण अधिनियम जो 2013 जो सेंट्रल गवर्नमेंट से पारित हुआ था, तो उसमें आपको बता दे रहे हैं, उसमें स्पष्ट क्लियर लिखा गया है कि अनुसूचित क्षेत्र में ग्राम सभा के माध्यम से ही उसका अधिग्रहण का शुभारंभ होगा जमीन का, और सड़क निर्माण के पूर्व 75%।
बड़ा गंभीर मामला है और ये समझ लीजिए कि कोल्हान के जो ऑफिसर्स वगैरह है, जो प्रशासनिक अधिकारियां हैं, वो किस तरह झारखंड अलग राज्य बनने के बाद यहाँ की ज़मीन को किस तरह लोकल लोगों के हाथ से, झारखंडी मूल लोगों के हाथ से किस तरह ज़मीन को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, जिसको बोला जा सकता है ये असंवैधानिक तरीके से ट्रांसफ़र हो रहा है। और ऐसा ही ज़मीन का ट्रांसफ़र, हस्तांतरण होता रहा तो कोल्हान का बहुत बड़ा ज्योग्राफी और डेमोग्राफी बदल जाएगा, जिसके लिए हम लोग कई सामाजिक संगठन मिलकर, जिसमें आदिवासी युवा छात्रा सब मिलकर 31 तारीख को कोल्हान बंद का आह्वान किया गया है।